नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल aloksvlog पर। दोस्तों, coleus एक ऐसा पौधा है जो बिना फ्लावर्स के ही हमारे गार्डन के अंदर अपनी खूबसूरती से चार चांद लगाता रहता है। इसके प्लांट जो है वो हमारे गार्डन के अंदर लंबे समय तक बने रहते हैं अगर हम इनकी अच्छे से केयर कर ले जाते हैं। लेकिन वहीं पर कुछ लोगों के साथ समस्या ये आती है कि उनके गार्डन के अंदर coleus रुकता ही नहीं है और बहुत जल्दी जल्दी करके ख़राब होने लगता है। आज की ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है जिनके, अ, coleus के प्लांट के अंदर हमेशा प्रॉब्लम्स चलती रहती हैं और वो अलग-अलग समस्याओं से परेशान रहते हैं। वीडियो के अंदर लास्ट तक बने रहिएगा। पसंद आ जाए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ मेरे वो दोस्त जो मेरी इस वीडियो पे नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। ये देखिए, मेरे कटिंग जो लगाई थी आपके, अ, गिलाडिया की, ये सारी की सारी सक्सेसफुल हो चुकी हैं। तो ये चार कटिंग मैंने लगाई थी, अब चारों को शिफ्टिंग का टाइम इनका आ गया है। सबसे पहला काम जो हमको coleus के अंदर करना रहता है, जब भी coleus का पौधा लाइए, इसके लिए जो मिट्टी तैयार कीजिए वो थोड़ी ऐसी होनी चाहिए जो मॉइस्चर को होल्ड करे। मिट्टी अगर आप बहुत जब बेल्ड्रेन बना देते हैं तो इसके पॉट के अंदर से मॉइस्चर जल्दी जल्दी जाता रहता है और होता क्या है कि इसके पत्ते मुरझाकर लटकते हैं और पीले पड़कर गिरना शुरू हो जाते हैं। और इसके साथ क्या समस्या है, एक बार अगर इसको, अ, जो है, अ, अंडर मॉइस्चर का शौक लगा तो फिर इसके पत्तों को आप बचा नहीं पाएंगे, वो ख़राब होते रहेंगे। तो पहला काम हमको यही करना है, मिट्टी ऐसी बनानी है जो मॉइस्चर को होल्ड करे। इसके लिए जो मिट्टी बनानी है उसमें मैं दो कंपोजिशन आपको बताऊंगा, दोनों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। मिट्टी जो बनाइए उसके अंदर आप अगर कोकोपीट का इस्तेमाल कर रहे हैं तो 30% आपकी गार्डन सॉइल, 30% कोकोपीट, 30% कंपोस्ट और 10% आपका सैंड। इस तरीके से जो मिक्सचर बनेगा वो वेल ड्रेन भी होगा, मतलब पानी उसके अंदर रुक, ज़्यादा रुकेगा भी नहीं और मॉइस्चर को भी होल्ड करके रखेगी वो आपकी। और अगले तरीके से जो आपको मिट्टी तैयार करनी है उसके अंदर आपको 50% गार्डन सॉइल, 40% कंपोस्ट और 10% आपकी सैंड रखनी है। इस तरीके से भी जो मिट्टी तैयार होगी वो मॉइस्चर को भी होल्ड करेगी, साथ ही साथ अच्छे न्यूट्रिएंट्स भी रखेगी और वेल ड्रेन भी बनेगी। तो मतलब इस तरीके से आप मिट्टी तैयार कीजिए। पहला काम मिट्टी तैयार करते समय ही ध्यान रखना है। दूसरी चीज़ जो है ओवर मॉइस्चर और अंडर मॉइस्चर, पौधे की मिट्टी को चेक करके इनके अंदर पानी जरूर देते रहिए, वरना होगा क्या कि पौधा जैसे ही ओवर मॉइस्चर हुआ तो रूट रॉट हो जाएगा और अंडर मॉइस्चर हुआ तो पत्ते गिरा गिरा के मर जाएगा। हमें अपने पौधे से रेगुलर टच में रहना है, इनके अंदर पानी समय समय पर देते रहना है और साथ ही साथ जो है इनके अंदर मॉइस्चर का लेवल एक मेंटेन करके रखना है। अगला जो काम हमको करना है, अपने इस पौधे पर हमको बहुत ज़्यादा मिस्टिंग नहीं करनी है।
मिस्टिंग की वजह से इसके पत्तियों पर फंगस रुकते हैं और ख़ासकर नीचे वाली पत्तियों पर जहाँ तक धूप बहुत नहीं पहुँच पाती है तो उस कंडीशन में वहाँ पर जो है फंगस पनपते हैं, पत्ते जो हैं वो गल कर गिरना शुरू हो जाते हैं। तो मिस्टिंग आपको जो है हफ्ते में सिर्फ दो बार रखिए, आप इनको नहला कर पानी दीजिए। बाकी जो है अभी इस टाइम पर, चूँकि ये मार्च का ठंडियों में तो मैंने बिल्कुल मना कर दिया था, लेकिन अभी ये जो मार्च अप्रैल का टाइम है इसमें इनको हफ्ते में दो बार नहला कर पानी दीजिए और उसके बाद जो है इनके ऊपर बहुत ज़्यादा मिस्टिंग मत कीजिए। ये देखिए मैंने छोटी छोटी जो कटिंग्स लगाई थी अब ये ग्रोथ पर आ रही हैं, वरना तो इनके अंदर जैसे बिल्कुल ग्रोथ ही बंद हो गई थी इधर जब बारिश हमारे यहाँ हुई थी। तो ये चीज़ हमको ध्यान में रखनी है। अगला जो काम करना है, इनकी मिट्टी की गुड़ाई। मिट्टी बहुत ज़्यादा जैसे सख्त बनी तो होगा क्या, coleus की रूट्स जो हैं वो अच्छे से डेवलप नहीं हो पाएंगी उस सख्त मिट्टी में और एयरेशन मिट्टी का अच्छा नहीं होगा। तो हमें मिट्टी की गुड़ाई इस टाइम पर समय समय पर करते रहना है, इस चीज़ का हमको ध्यान रखना है। अगला जो काम करना है, coleus को घना बनाने के लिए इसकी समय समय पर पिंचिंग करनी होती है। जैसे कि देखिए ये ऊपर का पार्ट है, इसको इस तरीके से जो है जहाँ से ये ग्रोथ हो रहा है, हम इस तरीके से जो छोटा वाला बिल्कुल पार्ट है इस तरीके से पिंच करके निकाल लीजिए। अब होगा क्या कि ये साइड से नई ब्रांचेज बनाएगा और घना हो जाएगा। अगला काम जो करना है, इनके फ्ला अंदर कुछ टाइम के बाद फ्लावर्स आने लगते हैं। इन फ्लावर्स को हमको इस तरीके से तोड़कर निकाल लेना है, क्योंकि सीड तो इनके अंदर बनते हैं, लेकिन सीड से उगाने से अच्छा इनको जो है हमको इनको कटिंग से उगाना ज़्यादा आसान होता है। तो हम इन बंचेज को अगर तोड़ते रहेंगे, मतलब ये जो फ्लावर बंचेज बन रही हैं, तो हमारा पौधा अच्छे से फ्लावरिंग करता रहेगा। अगली जो हमको ध्यान रखना है वो धूप का रखना है। अभी तेज़ धूप जब स्टार्ट हो जाएगी ये फरवरी मार्च के अंदर, तो इसके अंदर तेज़ धूप इनको, इनके पत्तों को बर्न करने लगेगी। तो ऐसी जगह पर प्लेस कीजिए जहां पूरे दिन की अच्छी से इनडायरेक्ट लाइट इनको मिले, इनके ऊपर डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल भी ना पड़े। इस चीज़ का ध्यान हमको रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और ये चीज़ हमको अब लगभग नवंबर तक ऐसे ही करना है। अगला काम जो हमको करना है, इनकी हाँ, फर्टिलाइज़र का हमको ध्यान रखना है। सॉलिड फर्टिलाइज़र बार बार देने से अच्छा है आप इनको समय समय पर बदल बदल कर लिक्विड फर्टिलाइज़र दीजिए, जैसे किचन वेस्ट से तैयार लिक्विड फर्टिलाइज़र, कंपोस्ट से तैयार लिक्विड फर्टिलाइज़र। और सबसे बेस्ट जो लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं आपको बता रहा हूँ, कंपोस्ट को आप भिगो लीजिए अड़तालीस घंटे पानी में, उसको छान कर अलग कीजिए और उस पानी को आप अपने पत्तों पर जैसे मिस्टिंग करनी है हफ्ते में दो बार, तो स्प्रे करके भी दे दीजिए और इनकी जड़ों में भी दे दीजिए। हाँ, मिट्टी की गुड़ाई का मतलब आपको जब इनको पानी देना हो, मतलब उस तरीके से मिस्टिंग करके, तो इनकी मिट्टी की गुड़ाई भी कर लीजिए और मतलब जड़ों में जब देना हो तो मिट्टी की आप ज़रूर गुड़ाई कर लीजिए। तो ये है आपका इस प्लांट की कंपोस्ट रिक्वायरमेंट। मतलब पंद्रह दिन के अंतराल पर आप इनको फर्टिलाइजर जरूर दीजिए, वरना जहां अंडर फर्टिलाइज हुए वहां इनकी ग्रोथ रुक जाती है और उसके बाद फिर इनके अंदर आप सॉक देकर या फिर किसी तरीके से ग्रोथ नहीं कर सकते। अगला काम जो हमको करना है, समय समय पर इनकी कटिंग्स को लगाते रहना है, क्योंकि coleus एक ऐसा पौधा है, इसके जीने मरने का कुछ पता नहीं होता है।
कब ये जो है किसी छोटी सी चीज़ इसको बुरी लग जाए या फिर जो है किसी छोटी चीज़ से इसको दिक्कत हो जाए और ये मरना शुरू कर जाए, इस चीज़ का कोई पता नहीं होता है। अगर आप कटिंग को लगा कर रखेंगे तो आपके गार्डन से ये पौधा जाएगा नहीं। मेरे तो तीन पौधे मैं लेके आया था एक बार, लगभग तीन साल हो गए, तब से ये मेरे गार्डन के अंदर एज it बने हुए हैं। समय समय पर इनकी कटिंग लगाता रहता हूँ और ये मेरे गार्डन के अंदर इसी तरीके से अपनी खूबसूरती को से चार चाँद लगाते रहते हैं। अभी ये वाला तो मेरा थोड़ा छोटा हो गया, मतलब इसकी कटिंग मैंने अभी हाल में ही लगाई है। ये दो यहाँ पर लगी हुई हैं और भी मैंने लगाए हैं। तो ये काम हमको समय समय पर अपने गार्डन के अंदर, coleus के अंदर करते रहना है। जितनी चीज़ों को बताया मैंने उन चीज़ों का ध्यान रखिए। बाकी इस पर किसी भी तरीके के फंगस या डिजीज़ का अटैक नहीं होता है, तो इस चीज़ से बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर हो रहा है तो नीम ऑयल का लाइट स्प्रे आप सम करिए या फिर एमेडाक्लोप्रिड का स्प्रे कीजिए, वो भी जो है आधा चम्मच एक लीटर पानी के अंदर आप डालकर, आधा चम्मच आप समझ ही रहे हैं ना, पूरा भर के नहीं, वो थोड़ा सा मतलब डाल के लगभग पाँच एम एल एक लीटर पानी के अंदर डालकर आप स्प्रे कर दीजिए। वैसे होगा नहीं कुछ इसके ऊपर ऐसा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो। ऐसी किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.